नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 15 जुलाई 2021 के daily news एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज भर भर के आपके लिए न्यूज़ है, खूब न्यूज़ है, दिल से सुनिए। पहली news, drop cases filed under section 66 A, ऐसा केंद्र सरकार ने बोला है। सेक्शन 66 ए काफी न्यूज में है, दो दिन से एडिटोरियल में, daily news एनालिसिस में इसके बारे में बातचीत हो रही है। पहले बातचीत क्यों हो रही थी? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला है, पीयूसीएल यानी people union for civil liberties नाम के एक ऑर्गेनाइजेशन ने जाके सुप्रीम कोर्ट में बताया कि भैया 2015 से लेके अब तक 1000 से ज्यादा केसेस फाइल हुए हैं सेक्शन 66 ए में। सुप्रीम कोर्ट ने बोला बहुत डिस्ट्रेसिंग है, बहुत शॉकिंग है, बहुत टेरेबल है। दो तीन दिन से द हिंदू में ऐसा कैसे ना किया जाए, इसके बारे में हमने आर्टिकल्स भी डिस्कस किए। अब यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने सारे राज्य की सरकारों को और सारी यूनियन टेरिटरीज की गवर्नमेंट को स्ट्रिक्ट आदेश निर्धारित किए हैं कि भाई जितने भी केसेस तुमने section 66 A of the information technology act के अंदर फाइल किए हैं, तुरंत इनको रिपील करो। क्योंकि देखिए section 66 A of information technology act केंद्र सरकार लेके आई थी और अगर इस एक्ट के अंदर केसेस फाइल हो रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि केंद्र सरकार के एक लॉ के थ्रू सुप्रीम कोर्ट के आदेश को नहीं माना जा रहा, नकारा जा रहा है, जो कि केंद्र सरकार की इमेज के लिए अच्छा नहीं। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटी को हटाने की कोशिश कर रही है और सुप्रीम कोर्ट की आप अथॉरिटी हटा नहीं सकते हमारे संविधान के हिसाब से। इसलिए यहाँ पे केंद्र सरकार ने सीधे निर्देश धारित किए हैं कि भाई जहां जहां पे भी सेक्शन 66 ए के ऊपर लोगों के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है, केस चलाया जा रहा है, फॉरेन केस बंद करो। सेक्शन 66 ए बोलता क्या है? It deals with information related crimes in which sending information by means of a computer resource or a communication device which is inter alia offensive, derogatory and menacing is a punishable offense. यानी कि एक कंप्यूटर रिसोर्स से या कम्युनिकेशन डिवाइस से आप कोई मैसेज भेजते हो जो कि ऑफेंसिव है या डेरोगेटरी है या मेनेसिंग है, तो ये पनिशेबल ऑफेंस था अकॉर्डिंग टू सेक्शन 66 ए। लेकिन Shreya Singhal versus Union of India judgment में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि भाई सेक्शन 66 ए के अंदर किसी मैसेज को डेरोगेटरी, ऑफेंसिव, मेनेसिंग कब कहा जाएगा? अगर वो इनकन्वीनियंस कॉज कर रहा हो, डेंजर कर रहा हो, ऑब्स्ट्रक्शन कर रहा हो, इंसल्ट कर रहा हो। अब ये जो चार शब्द हैं, इनकन्वीनियंस, डेंजर, ऑब्स्ट्रक्शन, इंसल्ट, खासकर इनकन्वीनियंस और इंसल्ट की अगर आप बात करो तो ये दो बहुत जनरल वर्ड्स हैं और इन जनरल वर्ड्स को मैनिपुलेट करके छोटी सी बात को बात का बतंगड़ बनाया जा सकता है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ बोला कि देखिए फ्रीडम ऑफ स्पीच ये फंडामेंटल राइट है और मैसेज भेजना सोशल मीडिया पे फ्रीडम ऑफ स्पीच का पार्ट है। आप फ्रीडम ऑफ स्पीच के अगेंस्ट अगर आपको रिस्ट्रिक्शंस लगाने हैं तो आपको आर्टिकल 19 आपका क्लॉज 1 सब क्लॉज 2 में घुसना पड़ेगा। तो इसलिए आर्टिकल 19 में जो रिस्ट्रिक्शंस लगे हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच के अगेंस्ट, उन रिस्ट्रिक्शन की कैटेगरी में ये इनकन्वीनियंस, डेंजर, ऑब्स्ट्रक्शन और इंसल्ट नहीं आ सकता। इस बेसिस पे Shreya Singhal versus Union of India judgment में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि सेक्शन छाछठ ए अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और सेक्शन छाछठ ए को रद्द कर दिया गया।
उसके बाद भी सेक्शन छाछठ के अंदर इल्जाम लगाया जा रहा था, ऐसा पीयूसीएल नाम के एक ऑर्गेनाइजेशन ने बताया। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसको बड़ा दुखित बात बोली है और यहाँ पे केंद्र की सरकार ने साफ-साफ इंस्ट्रक्शंस इशू किए हैं कि जहां पे भी केस चलाया जा रहा है सेक्शन छाछठ ए 2015 के अंदर तुरंत बंद करो। सेक्शन 66 है, फिर से बता देता हूं, provides provision punishment for sending offensive messages through communication services. These messages may be information, may be any information created, transmitted or received on a computer system, resource or device, including attachments. तो टेक्स्ट, इमेजेस, ऑडियो, वीडियो या किसी भी इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आपके पास कोई इंफॉर्मेशन आती है और अगर ऐसा लगता है कि वो इंफॉर्मेशन डेरोगेटरी है, ऑफेंसिव है, मेनेसिंग है, तो आपके ऊपर छाछठ ए के अंदर इल्जाम चलाया जा सकता है। अब देखिए एक चीज है, अगर इस इंफॉर्मेशन में सच में कुछ बहुत गलत है, मान लीजिए इस इंफॉर्मेशन में चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड कुछ है या वुमेन की डिग्निटी के ऊपर कोई अटैक कर रहे हैं, तो सुप्रीम कोर्ट का लॉजिक ये है कि इन सब चीजों के लिए सेक्शन छाछठ ए की जरूरत नहीं है। इन सब चीजों के लिए इंडियन पीनल कोड में, पॉक्सो में बहुत सी चीजें, बहुत से क्लॉजेस ऑलरेडी दे रखे हैं। सेक्शन 66 ए को इतना ज्यादा वाइड एम्बिट दे रखा है कि छोटे-मोटे क्राइम्स को भी बड़ा करके दिखाया जा सकता है। ठीक है, तो ग्रॉसली ऑफेंसिव और मीनेसिंग का यहां पे मतलब क्या है? Annoyance, inconvenience, intimidation, insult, obstruction, इन सब का एग्जैक्ट मतलब क्या है, इसकी प्रॉपर जानकारी सेक्शन छाछठ में थी नहीं, इसीलिए इसको यहाँ पे रद्द कर दिया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया सुप्रीम कोर्ट ने। जनरल स्टडीज पेपर 2 में जुडिशरी और फंडामेंटल राइट्स के रिस्पेक्ट में ये चीज आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है बिल्कुल कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, सब्सक्राइब डेफिनेटली करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप किसी ऐसे व्हाट्सएप और Telegram Group का पार्ट है जहां पे बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, करंट अफेयर्स से रिस्पेक्ट इन्फॉर्मेशन चाहिए उनको, तो वहां पे आप मेरी वीडियोस को शेयर कर सकते हैं। ये वीडियोस उनके लिए बिल्कुल रेलेवेंट है, रेलेवेंसी के हिसाब से आप वीडियोस को शेयर कर सकते हो। किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करने वाले बंदे को इसके बारे में बता सकते हो। अब आपके लिए इतना होलिस्टिक कंटेंट आ रहा तो इतना तो आप कर ही सकते हो। जो ज्वाइन बटन दबा रहे हैं थैंक यू सो मच, उनसे भी रिक्वेस्ट है कि भाई आप वीडियो शेयर करें। जो नहीं दबा रहे उनसे भी रिक्वेस्ट है कि भाई आप जितना हो सके उतना वीडियोस को शेयर करो। साथ साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेजेस भेज सकते हैं, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। साथ साथ Harshit Dwivedi dot com website पे जाके आप डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स पढ़ सकते हैं। शाम तक करंट अफेयर्स का आर्टिकल अपलोड हो जाएगा, डेली हैंड एडिटोरियल का जिस्ट भी अपलोड हो जाएगा, वन लाइनर करंट अफेयर्स भी डेली बेसिस पे अपलोड होते हैं और कुछ इंडिविजुअल आर्टिकल्स अपलोड होते हैं, उनकी मैं अक्सर कर वीडियो भी बनाता हूँ। जैसे आज ही आपको ये जो दिल्ली और हरियाणा की वाटर क्राइसिस चल रही है इसके ऊपर एक वीडियो मिलेगी दिन में 2 बजे, ठीक है। तो उसके वाटर क्राइसिस के ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है। फिर लगभग शाम को 4 बजे आपको एक वीडियो रमेश सिंह इकोनॉमिक्स की भी मिलेगी, जहां पे मैंने इन्फ्लेशन टारगेटिंग और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कैसे काम करती है आरबीआई के, इसके बारे में बताया है। फिर ये जो आरबीआई गवर्नर और सरकार का पहले इशू चला था उसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन दी है। तो आज की डेट में आपको ये वीडियोस और मिल जाएंगी।
नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। NTPC to set up India's largest solar park at Rann of Kutch. देखिए, national thermal power corporation NTPC India का सबसे बड़ा Lagestsolarpark बनाएगा रण ऑफ कच्छ खवाड़ा गुजरात में। ठीक है, ministry of new and renewable energy का बोलना है कि एनटीपीसी 4750 मेगावाट का रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बनवा रहा है। बहुत बड़ा पार्क है। खास बात यह कि एनटीपीसी लिमिटेड यहाँ पे अपने ग्रीन एनर्जी पोर्टफोलियो को ऑगमेंट कर रहा है। एनटीपीसी का अगर आप फुल फॉर्म देखोगे तो वो है नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन। शुरू में एनटीपीसी के ऊपर यही इल्जाम लगाया जाता था कि भाई ये तो थर्मल पावर वाले हैं, कोल जला के बिजली पैदा करते हैं, तो ये तो एनवायरनमेंट को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। तो एनटीपीसी ने अपने आप को इंटीग्रेटेड कंपनी बनाई, अपनी एक और कंपनी बनाई जिसको नाम दिया एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड। अब एक इंटीग्रेटेड कंपनी की तरह काम करती है एनटीपीसी, जिसमें वो कोल से रिलेटेड पावर तो बनाती है, रिन्यूएबल एनर्जी वाली पावर भी बनाती है। और एनटीपीसी ने ऐसे बहुत से प्रोजेक्ट्स अभी रिसेंटली कमीशन किए हैं। जैसे रिसेंटली ही एनटीपीसी ने कमीशन किया है इंडिया का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर पार्क 10 मेगावाट का। कहां पे? तो ये जो सिमहाद्री थर्मल पावर प्लांट है आंध्र प्रदेश का, उसके रिजर्वायर के ऊपर ये 10 मेगावाट का प्लांट एनटीपीसी ने कमीशन किया। एनटीपीसी का टारगेट क्या है कि ये 60 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी को बनाएंगे 2032 तक। ओके, तो कुल मिला के आप कह सकते हो यहाँ पे कि एनटीपीसी बहुत प्रोएक्टिवली रिन्यूएबल एनर्जी को बनाने में इन्वॉल्व हो रही है। एनटीपीसी नाम की इस कंपनी को पता है कि देखिए कोल पावर का फ्यूचर लिमिटेड है। डेफिनेटली अभी हम लोग कोल पावर के ऊपर डिपेंडेंट है, बट आगे आने वाले समय में जैसे जैसे लोगों के अंदर इन्वायरमेंटल अवेयरनेस बढ़ेगी, वैसे वैसे कोल एनर्जी के अगेंस्ट बातें उठेंगी। तो इस रिस्पेक्ट में कोल पावर का फ्यूचर चूंकि बहुत लिमिटेड है, इसलिए यहाँ पे ये लोग रिन्यूएबल एनर्जी में भी एंट्री मार रहे हैं। तब अगर आप देखो तो रेनेवे-, ये जो एनटीपीसी के रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड नाम की कंपनी है, इसको ministry of new and renewable energy से अभी के लिए अप्रूवल मिल गया है। ये जो कच्छ खवाड़ा में प्रोजेक्ट खोल रहे हैं under ultra mega renewable energy power park scheme, ये जो U M R E P P scheme है, इस स्कीम के अंदर ही ministry of new renewable energy ने एनटीपीसी को परमिशन दे दी है कि ठीक है भाई, आप इंडिया का Lagestsolarpark बना सकते हो। कहां पे? रण ऑफ कच्छ खवाड़ा गुजरात में। ठीक है, फिर एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड ने यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख के साथ भी एक पैक्ट साइन किया है ताकि लद्दाख में भी ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट को लागू किया जाएगा। ग्रीन एनर्जी पार्क क्या चीज है? देखिए, एक स्कीम चलाई जा रही है ultra mega renewable energy power park scheme, U M R E P P scheme. इस U M R E P P scheme के अंदर बहुत से पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन ने इन्वेस्ट किया है, एनटीपीसी ने हेविली इन्वेस्ट किया है। टारगेट क्या है? तो भाई ग्रीन एनर्जी पार्क्स बनाएंगे विंड एनर्जी में, सोलर एनर्जी में, कहां पे? जम्मू एंड कश्मीर में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटका, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तेलंगाना में।
एनटीपीसी लिमिटेड की बात करो तो भैया कंपनीज एक्ट 1956 के अंदर रजिस्टर्ड है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर काम करती है, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन इसका फॉर्मल नाम है, इलेक्ट्रिसिटी और एलाइड एक्टिविटीज में इन्वॉल्व, और केवल थर्मल पावर मतलब सिर्फ ऐसा नहीं कि कोल ही में इन्वॉल्व है, अब ये रिन्यूएबल एनर्जी में भी बहुत प्रोएक्टिवली इन्वॉल्व है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में infrastructure growth and development, renewable energy और कंजर्वेशन में ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं Krishna water. Andhra Pradesh move supreme court against Telangana. भैया यहाँ पे अलग अलग स्टेट्स लड़ ही रहे हैं पानी के ऊपर, जैसे कि आज मैंने बताया कि हरियाणा और दिल्ली का जो पानी का इशू है ये भी मैं आपके लिए वीडियो बना के दूंगा। साथ साथ अब तेलंगाना भी यहाँ पे आंध्र प्रदेश के साथ लड़ रहा है। एक्चुअली आंध्र प्रदेश तेलंगाना के साथ लड़ रहा है और ये न्यूज काफी पुरानी है, इसके रिस्पेक्ट में विनीत सर ने एक वीडियो बना भी रखी है, fight between Andhra Pradesh and Telangana over waters of Krishna river, why Andhra Pradesh and Telangana are fighting cats and dogs over waters of Krishna river. आप इस पर्टिकुलर वीडियो को देख लीजिए जाके। ये आपको यहाँ पे तेलंगाना नजर आ रहा है और इधर आपको आंध्र प्रदेश नजर आ रहा है। इनके बॉर्डर पे एक तो ये नागार्जुन सागर डैम है गुंटूर में, और श्रीशैलम और राजोली बंदा वाटर डाइवर्जन प्रोजेक्ट है कुरनूल डिस्ट्रिक्ट में। और यहाँ पे लगातार आंध्र प्रदेश तेलंगाना के ऊपर इल्जाम लगाता रहता है कि भैया तेलंगाना अपने साइड पे वाटर के यूटिलाइजेशन को मैक्सिमाइज कर रहा है, उस मैक्सिमाइजेशन के चलते आंध्र प्रदेश की साइड पे पानी ज्यादा पहुंचता नहीं है, तो ओवरऑल आंध्र प्रदेश चूंकि डाउनस्ट्रीम स्टेट है उसको डिसएडवांटेज हो जाता है। तो रिसेंटली आंध्र प्रदेश पहुंच गया है कहां, सुप्रीम कोर्ट का इन्होंने दरवाजा खटखटाया और तेलंगाना के ऊपर इल्जाम लगाया है कि तेलंगाना आंध्र प्रदेश के लोगों के legitimate share of Krishna river को छीन रहा है। तो मतलब इस कृष्णा रिवर का वाटर जो कि पहले आंध्र प्रदेश में पहुंचता, वहां पे ड्रिंकिंग इरिगेशन में इसको इस्तेमाल किया जाता, इसको तेलंगाना अपने साइड पे ही मैक्सिमम यूटिलाइज कर रहा है, मैक्सिमम हाइडल पावर प्लांट्स को बनाने की कोशिश कर रहा है। यहां पे आंध्र प्रदेश ने यह भी इल्जाम लगाया तेलंगाना के ऊपर कि भाई ये जो आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट था 2014 का, इसके अंदर एपेक्स काउंसिल बनाया गया था, कृष्णा रिवर मैनेजमेंट बोर्ड बनाया गया था। ये कृष्णा रिवर मैनेजमेंट बोर्ड के जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं, जो भी केंद्र सरकार के डायरेक्टिव्स हैं, इनको तेलंगाना मना कर रहा है। अभी एकदम से ऐसा क्या हुआ कि आंध्र प्रदेश इतना इल्जाम लगना लगा रहा है तेलंगाना के ऊपर? देखिए, तेलंगाना सरकार का ऑर्डर आया है 28 जून 2021 का, और इस ऑर्डर के तहत तेलंगाना सरकार ने क्या बोला है, to tap more hydel generation in the state, the government has taken a decision to generate hydel power up to 100% installed capacity. मतलब तेलंगाना अपने साइड पे हाइडल पावर जनरेशन को मैक्सिमम बेसिस पे टैप करने की कोशिश कर रहा है, और ये बात आंध्र प्रदेश की सरकार को पसंद नहीं आ रही। आंध्र प्रदेश की सरकार बोल रही है कि Telangana Krishna river management board के इंस्ट्रक्शंस को मानने से मना कर रहा है, केंद्र सरकार के इंस्ट्रक्शंस को मानने से मना कर रहा है। ओवरऑल आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के अंदर जो भी मैकेनिज्म्स इवॉल्व किए गए थे उनको वायलेट कर रहा है।
यहाँ पे कृष्णा रिवर मैनेजमेंट बोर्ड बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी थी जिसको आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2014 के अंदर बनाया गया था। ये काम करती है under the administrative control of ministry of water resources. बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये जो भी मैं फैक्ट्स आपको बताता हूँ ना, एक एक लाइन ये बोल्ड करके जो काले में दे रखे हैं, दिस इज इंपॉर्टेंट, इसको इग्नोर मत करना। काम क्या है इस कृष्णा रिवर मैनेजमेंट बोर्ड का? To manage and regulate the waters in Krishna basin in the states of Andhra Pradesh and Telangana. Issue क्या है यहाँ पे? इशू ये है कि Srisailam project, Nagarjuna Sagar project, Pulichintala project, ये राजोली बंदा डाइवर्जन स्कीम, यहाँ पे ये जो एक्सेस कृष्णा नदी का पानी तेलंगाना अपनी तरफ खींच रहा है, इस चीज के ऊपर आंध्र प्रदेश इल्जाम लगा के कर रहा है कि भाई ये जो तेलंगाना कर रहा है ये सही नहीं कर रहा है। हम डाउन स्ट्रीम स्टेट हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि तेलंगाना अपने साइड पे वाटर का मैक्सिमाइजेशन करेगा। और पानी के ऊपर तो पूरी दुनिया में लड़ाई चल रही है, इंडिया के अंदर भी लड़ाई चल रही है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के अंदर पानी किस हिसाब से बांटा गया है? अगर कृष्णा वाटर डिस्प्यूट्स ट्राइब्यूनल वन की अगर आप बात मानो तो 66 टू 34, मतलब 34 यूनिट्स। देखिए कुछ इरिगेशन यूटिलाइजेशन, एवापोरेशन लॉसेस और डाइवर्जेंस जो कि गोदावरी नदी में जाते हैं कृष्णा के, उनको अगर आप हटा दो तो बचे हुए पानी में 34 यूनिट्स तेलंगाना इस्तेमाल कर सकता है, बाकी छाछठ की छाछठ यूनिट्स आंध्र प्रदेश में फ्लो करेंगी। तो इसको भी यहाँ पे ओवरऑल तेलंगाना वॉयलेट कह रहा है, ऐसा कहना है किसका? आंध्र प्रदेश का। ठीक है, ये सब बातें हैं आपकी यहाँ पे। फिर और चीजें बोल रखी हैं कि भाई इस पर्टिकुलर इशू को सुलझाने के लिए अगर राज्य की सरकार चाहे तो केंद्र की सरकार के पास जा सकती है, वो जा ही रही है, और केंद्र की सरकार चाहे तो इस मैटर को एडजुडिकेट करने के लिए एक डेडिकेटेड वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल बना सकता है। अब बनाएंगे नहीं बनाएंगे वो एक बात की बात है। Got it? तो ये पूरा का पूरा इशू था जनरल स्टडीज पेपर टू में। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, अब कोऑपरेटिव फेडरलिज्म क्या है, ये तो लड़ाई सी हो रही है, और separation of powers between various organs, dispute redressal mechanism and institution में नीज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है central DA dearness relief hike to 28%। भैया केंद्र सरकार का जो डियरनेस अलाउंस है केंद्र सरकारी एम्प्लॉयज का वो बढ़ गया है। पहले कितना था? पहले था भैया 17% था बेसिक पे पेंशन का, ये डीए या फिर डियरनेस रिलीफ बोल लीजिए, अब ये 28% हो गया है। डीए होता है आपका सर्विंग सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए, और डीएनएस रिलीफ वो होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज जो कि अब रिटायर कर चुके हैं। तो पेंशनर्स को मिलता है डीआर, डीएनएस रिलीफ, और सर्विंग सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को मिलता है डीए। तो ये पूरा का पूरा जो डीए हाइक हुआ है ये 48.34 लाख सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को मदद करेगा और 65.26 लाख पेंशनर्स को मदद करेगा। जनवरी 2020 में इस डीए को रोक दिया गया था, फ्रीज कर दिया गया था। तो जनवरी 2020 से जुलाई सॉरी जून 2021 तक का कोई भी डीए नहीं मिलना है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को। तो जो भी इफेक्टिव डीए मिलेगा वो जुलाई से मिलेगा, जुलाई 2021 से मिलेगा।
ये डियरनेस अलाउंस सरकारी एम्प्लॉयज को, डीआर पेंशनर्स को दिया क्यों जाता है? तो भैया ये जो महंगाई है, इस महंगाई का जो इंपैक्ट आ रहा है लोगों की सैलरीज पे, पेंशन्स पे, इसको कम करने के लिए ये डीए और डीआर दिया जाता है। जो डीए दिया जाता है वो केंद्र सरकार के एम्प्लॉयज की बेसिक पे पे दिया जाता है, और जो डीएनएस रिलीफ दिया जाता है वो गवर्नमेंट पेंशनर्स की बेसिक पेंशन पे दिया जाता है। और ये जो डीए और डीआर है इसको कैलकुलेट किस बेसिस पे किया जाता है? तो जो all India consumer price index रहा है पिछले 12 महीनों के, उसके एवरेज पे इसको कैलकुलेट किया जाता है। उसमें बहुत से इंजंक्शन मैकेनिज्म रहते हैं, बहुत सारे ट्रिकी फॉर्मूलाज रहते हैं, खैर उसमें घुसने की जरूरत नहीं। डीएनएस अलाउंस की बात की जाए तो दो कैटेगरीज में डीएनएस अलाउंस दिया जाता है। एक है आपका इंडस्ट्रियल डीएनएस अलाउंस, एक होता है variable dearness allowance. Industrial dearness allowance दिया जाता है public sector employees of the central governments को, और ये जो इंडस्ट्रियल डीएनएस अलाउंस होता है इसको हर क्वार्टर पे रिवाइज किया जाता है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे ये डिपेंड करता है इन्फ्लेशन को टैकल करने के लिए। वेरिएबल डीएनएस अलाउंस क्यों दिया जाता है? ये दिया जाता है employees of the central government को। तो ये जो डीए अनाउंस हुआ है वो ऑटोमेटिकली वेरिएबल डीएनएस अलाउंस की कैटेगरी में आता है। पब्लिक सेक्टर के एम्प्लॉयज को बीएचईएल, एनटीपीसी टाइप के लोगों को जो दिया जाता है वो इंडस्ट्रियल डीएनएस अलाउंस होता है। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशंस और गवर्नमेंट बजटिंग में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है neurological disorders doubled in India. तो देखिए जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस हैं, और ये non communicable exactly neurological disorders की बात हो रही है। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज में बहुत सी चीजें आती हैं। नॉन कम्युनिकेबल जो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं और जो इंजरी रिलेटेड डिसऑर्डर्स हैं, कि मान लो आपको चोट लग गई और उस चोट से कोई न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर आ गया, इसकी वजह से जो इंडिया में डिजीज बर्डन है, जो कि लोग डिजीज की वजह से परेशान हुए हैं, ये चीज दुगनी हुई है बिटवीन 1990 टू 2019। 1990 के रिस्पेक्ट में 2019 में दुगनी हो चुकी है, ऐसा बोलती है लैंसेट ग्लोबल हेल्थ की एक स्टडी। इस स्टडी के अनुसार स्ट्रोक की वजह से six lakh ninety nine thousand deaths हुई हैं, which is 7.4% of the total deaths in the country in 2019। 2019 में जितनी भी मौतें हुई छह लाख निन्यानवे हजार स्ट्रोक की वजह से हुई, टोटल डेथ्स का 7.4%। अब आप बोलोगे स्ट्रोक क्या होता है? तो जब हमारे ब्रेन में ब्लड का और न्यूट्रिएंट्स का फ्लो ब्लॉक हो जाता है, इसको आप स्ट्रोक बोलते हो। तो ये जो नॉन कम्युनिकेबल और न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं, इसका जो टोटल कंट्रीब्यूशन है टुवर्ड्स DALY यानी डिसेबिलिटी एडजस्टेड लाइफ ईयर्स। अब आप बोलोगे डिसेबिलिटी एडजस्टेड लाइफ ईयर्स क्या होता है? तो हमारी जिंदगी का वो पार्ट, एक इंसान की जिंदगी का वो पार्ट जो कि बीमारी के चलते, किसी डिजीज के चलते बर्बाद हो जाता है। तो अगर कोई बीमार है, बिस्तर पे पड़ा हुआ है, इलाज करवा रहा है, तो जितना भी समय उसकी बीमारी के इलाज वगैरह करने में गया, वो एक नॉर्मल और अच्छी जिंदगी नहीं जी पाएगा, क्योंकि हेल्थ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितना समय उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल का जिंदगी का बीमारी टैकल करने में चला गया, उसको आप बोलते हो डिसेबिलिटी एडजस्टेड लाइफ ईयर। तो ये जो डिसेबिलिटी एडजस्टेड लाइफ ईयर है, ये 1990 में नॉन कम्युनिकेबल न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स की वजह से 4% थी।
और 2019 में हो गई है 8.2%। इंजुरी रिलेटेड जो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं उसकी वजह से ये 1990 में 0.2% थी, अब 0.6% हो गई है 2019 में। Got it? अब आप बोलोगे न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में क्या क्या आता है, तो नॉन कम्युनिकेबल न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में आता है स्ट्रोक, हेडेक डिसऑर्डर्स, माइग्रेन वगैरह कह सकते हो, epilepsy, cerebral palsy, Alzheimer's disease, other dementias, brain and central nervous system cancer, Parkinson disease, multiple sclerosis, motor neuron disease and other neurological disorders. Communicable neurological disorders में क्या क्या आता है, तो भाई encephalitis, meningitis, tetanus. Injury related neurological disorders में क्या आता है, traumatic brain injuries, spinal cord injuries. एक स्टडी हुई 2019 में, इसमें यह बताया गया कि जो टोटल न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर की वजह से डिसेबिलिटी एडजस्टेड लाइफ ईयर्स है ना, इसमें जो लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर वो कौन है, तो स्ट्रोक है लगभग 37.9%, हेडेक डिसऑर्डर्स हैं लगभग 18 मतलब 17.5%, एपिलेप्सी है 11.3%, सेरिब्रल पाल्सी है 5.7% और एंसेफेलाइटिस है 5.3%। स्ट्रोक, हेडेक डिसऑर्डर्स और एपिलेप्सी ये लीडिंग कंट्रीब्यूटर्स हैं न्यूरोलॉजिकल डिजीज बर्डन के इंडिया में। हेडेक की बात करिए तो ये कॉमन न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, हर तीन में से एक इंडियन को ये अफेक्ट करता है। पब्लिक हेल्थ प्रायोरिटी के रिस्पेक्ट में इसको काफी इग्नोर किया जाता है, निगलेक्ट किया जाता है। सेकेंड लीडिंग कंट्रीब्यूटर है to the disease burden for neurological disorders in India. Migraine की जो प्रॉब्लम है ये फीमेल्स को ज्यादा इफेक्ट करती है, मेल्स में माइग्रेन की प्रॉब्लम काफी मुश्किल होती है। जो वर्किंग एज पॉपुलेशन के लोग हैं उनको काफी परेशान कर देती है। माइग्रेन का दर्द आपको आइडिया नहीं है कितना खतरनाक होता है। जनरल स्टडीज पेपर 2 में इश्यूज रिलेटिंग टू हेल्थ में ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं, Nepal India sign deal for lower Arun hydro power project. देखिए नेपाल ने तीन, एक दशमलव तीन बिलियन डॉलर की डील साइन की है सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड ऑफ इंडिया के साथ। ये लोग ईस्टर्न नेपाल में एक 679 मेगावाट का हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट स्थापित करेंगे। मतलब हमारा ये जो सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड है ये लगभग 680 मेगावाट का एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बनाएगा नेपाल में। किस नदी पे होगा? तो अरुण नाम की नदी पे होगा। Got it? 2017 के कॉस्टिंग के हिसाब से इसका जो दाम है वो 1.3 बिलियन डॉलर रखा गया है। बूट मॉडल के अंदर इसको बनाया जाएगा, build own operate transfer model के अंदर। अब इसके बारे में क्या बताया जा रहा है, तो नेपाल की संखुवासभा और भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक पहले से ही Arun three S H E P project वहां पे चल रहा है, उसके डाउनस्ट्रीम में होगा ये प्रोजेक्ट, और सप्तकोसी हाई डैम प्रोजेक्ट के अपस्ट्रीम में होगा ये प्रोजेक्ट। अरुण नदी की बात की जाए तो ये लार्जेस्ट ट्रांस हिमालयन रिवर है, नेपाल से गुजरती है और फाइनली सप्तकोसी नदी में जाके गिर जाती है। इस नदी को तिब्बत में बोला जाता है मैंकू इन अपर रीजस और पेंकू थोड़ा बाद में।
बिल्ट ऑपरेट ट्रांसफर और बिल्ट ओन ऑपरेट ट्रांसफर, ये क्या है? तो ये प्रोजेक्ट डिलीवरी मेथड है। जो लार्ज स्केल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, अब जैसे बिल्ड ओन ऑपरेट ट्रांसफर हो गया, बी ओ ओ टी हो गया, तो यहाँ पे पहले इस प्रोजेक्ट को बनाया जाएगा, बनाने वाला इसको कुछ समय के लिए ओन करेगा, उसको कुछ समय के लिए ऑपरेट करेगा। ऑपरेट करते समय जो भी इस प्रोजेक्ट से पैसा आएगा वो बनाने वाले के पास जाएगा, तो बनाने वाले की कॉस्ट रिकवर होगी, उसका अच्छा खासा पैसा रिकवर होगा। और फाइनली जो बनाने वाला है वो उस प्रोजेक्ट्स को अथॉरिटीज को हैंड ओवर कर देगा, मतलब नेपाली अथॉरिटीज को हैंड ओवर कर देगा, मतलब ट्रांसफर कर देगा उस प्रोजेक्ट को। कुल मिला के बनाते वक्त ये जो आपका सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड है, इसको नेपाल की तरफ से कुछ पैसा भी मिलेगा। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बिना पैसे के यहाँ पे कंस्ट्रक्शन शुरू हो जाएगा। जनरल स्टडीज पेपर टू में India and its neighbourhood relations और इंफ्रास्ट्रक्चर जनरल स्टडीज पेपर थ्री में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है भाई आपकी amnesty scheme for violators of environmental norms. देखिए, पहले ऑर्डर्स इशू किए गए थे नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के द्वारा। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री को यह ऑर्डर दिया है कि भाई वो प्लेयर्स जो कि इन्वायरमेंटल नॉर्म्स को, इन्वायरमेंटल क्लियरेंस को वायलेट करते हैं, उनके लिए एक प्रॉपर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाइए कि उन्होंने किस प्रकार के जो इन्वायरमेंटल वायलेशंस किए हैं उसकी वजह से किस बेसिस पे उनके धंधे को बंद किया जाएगा, किस बेसिस पे उनके धंधे को रीअसेस किया जाएगा, कैसे उनके ऊपर फाइन पेनल्टीज बनाई जाएंगी। तो इसीलिए यहाँ पे यूनियन एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर रिलीज किया है। इस स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर में एमनेस्टी की एक स्कीम अनाउंस की गई इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स के थ्रू। वो इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स जिन्होंने एनवायरमेंटल नॉर्म्स को वायलेट किया है। तो मान लीजिए पहले कोई इंडस्ट्री थी, वो केमिकल बनाती थी और उसकी केमिकल बनाने की कैपेसिटी मान लीजिए हजार टन थी। तो अब उस केमिकल बनाने वाली इंडस्ट्री ने अगर अपने केमिकल बनाने की कैपेसिटी को हजार टन से चौदह सौ टन किया है, तो एक्स्ट्रा चार सौ टन की अगर मान लीजिए उसने परमिशन नहीं ली है, तो इस केस में जो एक्स्ट्रा चार सौ टन का वो प्रोडक्शन कर रहे हैं उसको कम करना पड़ेगा। और इस एक्स्ट्रा चार सौ टन के प्रोडक्शन की वजह से जितना भी उसने इन्वायरमेंटल नॉर्म्स को वायलेट किया है, उसकी जो भी फाइन पेनल्टी होगी वो उस पर्टिकुलर कंपनी को भरनी पड़ेगी। तो नए अपडेटेड नॉर्म्स के अंदर वो कंपनीज जिन्होंने इन्वायरमेंटल वायलेशंस किए हैं उनको डेफिनेटली सजा दी जाएगी, बट उनके प्रोजेक्ट्स को बंद नहीं किया जाएगा। केवल वो प्रोजेक्ट्स जो कि इन्वायरमेंटल नॉर्म्स को कंप्लीटली वायलेट कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं, और वो कभी भी किसी भी एक्सपेंशन के लिए या एनवायरमेंटल क्लियरेंस के लिए एलिजिबल थे ही नहीं, केवल उन प्रोजेक्ट्स को बंद किया जाएगा। बाकी जो भी प्रोजेक्ट्स किसी भी नियम कानून के अंदर कंटिन्यू रखे जा सकते हैं उनको बंद नहीं किया जाएगा, बस उनके ऊपर फाइन पेनल्टी लगाई जाएगी। और जब तक वो रीअसेस नहीं कर दिए जाते तब तक जितना उन्होंने एक्सेस प्रोडक्शन कैपेसिटी डेवलप की है, जैसे कि केमिकल इंडस्ट्री केस में मैंने बताया कि मान लो हजार टन से चौदह सौ टन उसने अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी की है, तो अगर एक्स्ट्रा चार सौ टन की परमिशन उसने नहीं ली है तो नई परमिशन मिल जाने तक वो एक्स्ट्रा चार सौ टन पैदा नहीं करेगा, और अब तक उसने जितना एक्स्ट्रा पैदा कर दिया है उसके ऊपर वो फाइन पेनल्टी भी देगा।
यहाँ पे एक प्रॉपर रेमेडिएशन प्लान डेवलप किया जाएगा। तो वो इंडस्ट्रियल प्लेयर्स जो कि इन्वायरमेंट को नुकसान कर रहे हैं, वो एक रेमेडिएशन प्लान लेके आएंगे। जो कुछ भी उन्होंने गलत किया है वो उस गलत को कैसे सही कर रहे हैं, इसके लिए रेमेडिएशन प्लान होगा। और जब तक वो रेमेडिएशन प्लान को इंप्लीमेंट नहीं करते तब तक वो एक बैंक गारंटी को फर्निश करेंगे। अब आप बोलोगे बैंक गारंटी क्या होती है? बैंक गारंटी एक्चुअली में एक बॉन्ड होता है। इस बॉन्ड का मतलब क्या होता है कि इस बैंक गारंटी के तहत अपना पैसा या अपने एसेट्स बैंक के पास गिरवी रख देती है कंपनी, और कल की डेट में मान लो वो कंपनी अपने जो भी नॉर्म्स थे, अपने जो भी वादे थे उसको पूरा नहीं करती है, तो सरकार इस बैंक गारंटी को एग्जीक्यूट कर सकती है, सीज कर सकती है। बैंक गारंटी कुल मिला के सरकार को या जिसके पास भी वो बैंक गारंटी होगी उसको ये अथॉरिटी देगा कि एक पर्टिकुलर कंपनी जिसने बैंक गारंटी फर्निश की है उसके एसेट्स को सीज कर लिया जाए। तो रेमेडिएशन प्लान जब तक ये कंपनीज इंप्लीमेंट नहीं करती तब तक इक्विवेलेंट अमाउंट ऑफ जो डैमेज इन्होंने किया है उतना ये लोग बैंक गारंटी देंगे, और जब ये अपना रेमेडिएशन प्लान एग्जीक्यूट कर देंगे तो इनकी बैंक गारंटी वापस कर दी जाएगी। मतलब कुल मिला के वो कंपनीज जिनको किसी भी तरीके से रीअसेस करके एलिजिबल बनाया जा सकता है प्रोडक्शन के लिए, उनको बंद नहीं किया जाएगा। केवल वो कंपनीज जिन्होंने बियॉन्ड रिडम्पशन एनवायरमेंटल वायलेशन किया है उनको यहां पे आप कह सकते हो सजा दी जाएगी। ओवरऑल यहां पे ग्राउंड लेवल पे नियम कानून इंप्लीमेंट करने की authority central pollution control board, state pollution control boards और state environment impact assessment authorities को दी गई है। EIA 2020 और EIA 2006 के रिस्पेक्ट में मैंने एक वीडियो बनाई है, आप चाहो तो जाके इस वीडियो को देख सकते हैं। एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट मेरे नाम Harshit Dwivedi का सर्च मारिएगा, इसके पिन कमेंट में मैंने कमेंट भी डाल रखा है, उसको भी एक बार पढ़ लीजिएगा, कुछ एक्सेप्शन है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में conservation, environmental pollution and degradation, environmental impact assessment में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है areaundersugarcanecultivationrises। भाई देखिए 2021-22 का जो शुगर सीजन है, जो कि अक्टूबर 2021 से शुरू होके सितंबर 2022 में खत्म होगा, ऐसा बोला जा रहा है कि जितना इलाका जिसके ऊपर शुगर केन उगाया जाएगा वो 3% बढ़ा है। तो जब टोटल इलाका जिसके ऊपर शुगर उगाया जा रहा है वो हो गया 54.55 लाख हेक्टेयर। तो उत्तर प्रदेश के पास शुगर केन एरिया कितना होने वाला है 2021-22 सीजन में? लगभग 23.12 लाख हेक्टेयर्स। और 2020-21 सीजन में कितना था? तो था लगभग 23.07 लाख हेक्टेयर्स। समझ गए ना, 2020-21 सीजन कब से कब तक होगा? 2020-21 सीजन होगा अक्टूबर 2020 से सितंबर 2021 तक। मतलब सितंबर 2021 तक हम लोग 2020-21 सीजन में ही है, और अक्टूबर 2021 से शुरू हो जाएगा 2021-22 शुगर सीजन। तो महाराष्ट्र में जितने इलाके में शुगर केन इलाका मतलब शुगर केन बढ़ाया उगाया जा रहा है वो 11% बढ़ाए, 12.75 लाख हेक्टेयर पहुंच गया। कर्नाटका में पहले 5.01 लाख हेक्टेयर था पिछले सीजन में, अब जो अक्टूबर से सीजन शुरू होगा उसमें 5.22 लाख हेक्टेयर होगा।
ऐसा कहा जा रहा है कि 2021-22 में जो शुगर केन प्रोडक्शन होगा उत्तर प्रदेश में वो लगभग 11.9 मिलियन टन्स होगा और महाराष्ट्र में लगभग 12.1 मिलियन टन्स होगा। अब एक चीज सोचो बस, यहाँ पे मैंने बस एक चीज दिमाग लगाई, शुगर केन का जो इलाका उत्तर प्रदेश में है वो है 23.12 लाख हेक्टेयर और उससे एक्सपेक्टेड कितनी है प्रोडक्शन 11.9 मिलियन टन्स। वहीं पे महाराष्ट्र का जो इलाका है वो 12.75 लाख हेक्टेयर है और उससे प्रोडक्शन कितनी हो रही है 12.1 मिलियन टन्स। मतलब महाराष्ट्र के अंदर जो शुगर केन की पर हेक्टेयर यील्ड है वो उत्तर प्रदेश से बहुत ज्यादा है। इसी रिस्पेक्ट में यहाँ पे कुछ और स्टैटिस्टिक्स दिए हैं, शाम को वेबसाइट पे अपलोड हो जाएंगे, आप पढ़ सकते हो। यहाँ पे एक फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस करके एक चीज होती है, ये क्या होता है? ये वो मिनिमम प्राइस होती है जो कि sugar cane mills sugar cane farmers को देती है। तो जो लोग भी गन्ना उगाते हैं, शुगर केन के जो फार्मर्स हैं, उनको जो मिनिमम पैसा देना है उनके प्रोड्यूस के ऊपर, उसको एफआरपी बोला जाता है इंडिया में। एफआरपी को कौन कैलकुलेट करता है? तो commission for agriculture cost and prices calculate करता है after consultation with state governments and other stakeholders. इसी शुगर प्राइसिंग में एक और चीज होती है, स्टेट एडवाइस्ड प्राइस। कुछ स्टेट्स हैं जैसे उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, तमिलनाडु, उत्तराखंड, वो स्टेट एडवाइस्ड प्राइस रिलीज करते हैं। मतलब एफआरपी से भी ज्यादा दाम। एफआरपी वो दाम है जो शुगर मिल ओनर्स फार्मर को देते हैं, और इससे भी ज्यादा दाम एसएपी के अंदर शुगर मिल्स के द्वारा फार्मर को दिए जाते हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, एफआरपी के अंदर जो सब्सिडी है वो केंद्र की सरकार बियर करती है, और एसएपी के अंदर एफआरपी से जितनी एक्सेस सब्सिडी है वो राज्य की सरकार बियर करती है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में major crop cropping patterns in various part of the country में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है Taliban seize border crossing with Pakistan. भैया नई नई न्यूज निकल के आ रही है, रोज तालिबान एक स्टेप आगे बढ़ रहा है। तो ऐसा सुनने में आ रहा है कि स्पिन बोल्डेक नाम का एक प्रोजेक्ट है जो कि बिल्कुल पाकिस्तान अफगानिस्तान के बॉर्डर एक ड्राई पोर्ट है। लैंड बॉर्डर पोर्ट्स होते हैं ना, जहां से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में ट्रेड होता है, तो जो बिजनेस होता है, धंधा होता है, वो वाला ये स्पिन बोल्दक नाम का जो शहर है, इसको तालिबान ने फिर कब्जा लिया है। अगर आप नक्शा देखेंगे तो यहां पे आपको स्पिन बोल्दक नजर आएगा, ये दिख रहा है आपको स्पिन बोल्दक। तो ऐसा सुनने में आया है कि तालिबान ने स्पिन बोल्दक के ऊपर भी कब्जा कर लिया है। हालांकि अफगानिस्तान की इंटीरियर मिनिस्ट्री ने बोला कि ऐसा कुछ भी सही नहीं है, लेकिन सोशल मीडिया पे पिक्चर सर्कुलेट कर रही थी कि जो तालिबान के फाइटर्स हैं ये आराम से स्पिन बोल्दक में बैठ के आराम कर रहे हैं। तो कुल मिला के आप कह सकते हो कि अगर ये स्पिन बोल्दक का शहर तालिबान के हाथ में चला गया है तो अफगानिस्तान की सरकार के लिए बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि ये जो बॉर्डर है अफगानिस्तान का और पाकिस्तान का, यहाँ पे बहुत सारा ट्रेड होता है और ट्रेड से आपको पता है जो भी इंपोर्ट ड्यूटीज हैं वो सरकार के पास जाती हैं, तो काफी पैसा आता है स्पिन बोल्डक वाले ट्रेड के थ्रू किसके पास? अफगानिस्तान की सरकार के पास। और अगर यहाँ पे तालिबान का कब्जा हो गया है तो ये पैसा आप किसके पास जाएगा? सीधे तालिबान के पास जाएगा। तो धीरे धीरे हम करके ये देख रहे हैं कि तालिबान जगह जगह पे सीधे सीधे अफगानिस्तान फोर्सेस या फिर अफगानिस्तान की सरकार का जहां पे कंट्रोल था वहां पे घुस घुस के उन जगहों पे कब्जा कर रही है।
ठीक है, और एक और इंपॉर्टेंट चीज है, ये जो Spin Boldak है वो पाकिस्तान के साथ बाउंड्री लगाता है और इधर है पाकिस्तान की बलूचिस्तान प्रोविंस। अभी ये बलूचिस्तान प्रोविंस बहुत लंबे समय से अफगानिस्तान, सॉरी तालिबान के लिए इंपॉर्टेंट रही है। तालिबान के बड़े-बड़े फाइटर्स और इनके जो भी बड़े-बड़े दिग्गज नेता हैं वो बहुत लंबे समय से बलूचिस्तान के अंदर अपना बेस बना के बैठे थे। जब अमेरिका ने अफगानिस्तान में तालिबान को दौड़ा दौड़ा के मारा था, उस समय पे तालिबान भाग के यहाँ पे बलूचिस्तान में छुप गया था। उस समय पे अफगानिस्तान के जो भी प्रेसिडेंट थे और पॉलिटिकल एलिट्स थे वो अमेरिका से कह रहे थे कि आप बलूचिस्तान में जाके तालिबान के ऊपर अटैक करो, सॉरी आप पाकिस्तान, हाँ वही मतलब पाकिस्तान बलूचिस्तान में जाके आप तालिबान के ऊपर अटैक करो, नहीं तो वो चुपचाप वहीं बैठे रहेंगे और बाद में अटैक करेंगे। अमेरिका ने इस बात पे ध्यान नहीं दिया, अमेरिका कहीं और इन्वॉल्व हो गया, इराक इराक की लड़ाई में लग गया। और उसके बाद आप देखोगे कि धीरे धीरे अपने आप को फिर से तालिबान ने स्ट्रांग किया। वो बलूचिस्तान से अब अफगानिस्तान के अंदर एंट्री मारेंगे और अब वो अमेरिका वालों को दौड़ा दौड़ा के मारेंगे। मतलब जब अमेरिका वालों ने तालिबान को हरा दिया था, तालिबान ने बोला हम सरेंडर कर देते हैं, अमेरिका ने सरेंडर नहीं करवाया। बाद में आप देखोगे कि अफगानिस्तान के रूलिंग एलिट्स बार बार अमेरिका से कह रहे थे कि बलूचिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जो तालिबान का बेस है वहां पे इनको खत्म करो। अमेरिका ने खत्म करने से मना कर दिया क्योंकि पाकिस्तान के साथ उसके अच्छे रिश्ते थे। उसके चलते इस बलूचिस्तान की जगह पे इन तालिबानी लीडर्स ने अपना बेस बनाया और अब ये यहां से निकल के फिर से वापस जाके अफगानिस्तान में पूरी तरीके से डोमिनेट हो चुके हैं। और अब ये दौड़ा दौड़ा के ऐसा भगाया अमेरिका को इन्होंने कि अमेरिका भाग ही गया है वहां से, अफगानिस्तान के अंदर से। तो कुल मिला के ये जो पर्टिकुलर बलूचिस्तान की प्रोविंस है ये हमेशा से एक रेस्टिंग ग्राउंड रही है तालिबानी फाइटर्स के लिए, और ये काफी कनेक्टेड है कराची के साथ। तो और आप कराची से समुंदर का एक्सेस है और समुंदर से ये लोग अपना ड्रग्स हीरोइन ट्रांसफर करते हैं। आपको पता है, मुझे वो पर्टिकुलर इलाका बताइए। दो चीजें होती हैं, एक गोल्डन क्वाड्रिलेटरल का आपने नाम सुना होगा, एक गोल्डन क्रेसेंट का नाम सुना होगा। बताइए ये दोनों चीजें क्या हैं, ठीक है। तालिबान का, सॉरी अफगानिस्तान का ये जो इलाका है जहां बहुत बड़े स्केल पे अफीम की, हीरोइन की खेती होती है, इस इलाके का नाम क्या है? और इसी के पहले जो दूसरा इलाका है वो किस पर्टिकुलर रीजन में आता है और उसका नाम क्या है? ये कई बार मैंने पहले डिस्कस किया, नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताओ। और इसी हीरोइन के ट्रेड के चलते, इसी अफीम और ड्रग्स की खेती के चलते तालिबान के पास इतने लंबे समय तक इतना पैसा रहा है कि वो इतना एक्सपेंसिव वॉर यूएसए के अगेंस्ट लड़ पाए हैं। General studies paper two international relations पे चीज काम है, क्योंकि जो खास बात यह है कि अक्सर के बहुत से लोग सोचते होंगे कि तालिबान के पास इतने हथियार, इतने बम, इतनी गोलियां आती कहां से, खरीदते कैसे हैं? तो भाई देखिए, हथियार बेचने वाले कम नहीं, रशिया रशिया बहुत बैठे हैं, ठीक है। पैसा होना चाहिए आपके पास, और पैसा तालिबान के पास खुद है, इस ड्रग ट्रेड से इनके पास पैसा आता है। और आज की आखिरी news, state of the food security and nutrition in the world 2021 report by food and agriculture organisation की state of the food security and nutrition in the world 2021 report release हुई है। और इस रिपोर्ट का क्या साक्ष्य है? ऑब्वियसली बात है, कोविड नाइनटीन के समय पे फूड सिक्योरिटी पे ग्रिम इंपैक्ट पड़ा है, इसका रिमाइंडर दे रही है रिपोर्ट। 63 जो low and middle income countries हैं वहां पे हालात बहुत खराब हो गई हैं। साढ़े तीन सौ करोड़ लोगों जो जिस इलाके में रहते हैं उस इलाके में ये रिपोर्ट पब्लिश की गई है।
Overall state of the food security and nutrition report, इसको रिलीज कौन कौन करता है? तो इतने प्लेयर्स मिलकर रिलीज करते हैं, FAO, International Fund for Agriculture Development, United Nations Children Fund, World Food Programme और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। ऑब्जेक्टिव क्या है रिपोर्ट का? To inform on the progress towards ending hunger, food security को नपाना, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, in depth analysis on key challenges, ये सब चीजें यहाँ पे बताई गई। मेजर पॉइंट्स क्या है इस रिपोर्ट के? तो भाई पॉइंट्स ये हैं, significant decrease in affordability of healthy food, पहला पॉइंट। दूसरा, कोविड नाइनटीन की पैंडेमिक के चलते लगभग 14 करोड़ लोग और ऐसे आ गए हैं जो अफोर्डेबल हेल्दी डाइट को अफोर्ड नहीं कर सकते। 2020 के एंड तक ग्लोबल कंज्यूमर फूड प्राइसेस पिछले 6 साल में हाईएस्ट थे और 2021 के पहले 4 महीनों में भी दाम बहुत ज्यादा थे। हेल्दी डाइट की कॉस्ट पूरी दुनिया में 60% ज्यादा हो गई है, ठीक है। 2020 में 2.37 बिलियन लोग ऐसे थे जिनके पास एडिक्वेट फूड नहीं था और 2019 के रिस्पेक्ट में ये फिगर 320 मिलियन ज्यादा है, यानी 32 करोड़ लोग 2019 के रिस्पेक्ट में 2020 में ज्यादा हो गए हैं जिनके पास एडिक्वेट फूड नहीं है। दुनिया भर में 3 में से 1 इंसान के पास एडिक्वेट फूड का एक्सेस नहीं है 2020 में। 12% ग्लोबल आबादी 2020 में सीवियर फूड इनसिक्योरिटी से गुजर रही थी। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए तो एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशंस की, इंटरनेशनल एफर्ट्स को लीड करती है हंगर हराने के लिए। वर्ल्ड फूड डे सेलिब्रेट किया जाता है 16 अक्टूबर को, ठीक है। एफएयू 16 अक्टूबर को ही फाउंड हुआ था 1945 में। रिसेंटली 16 अक्टूबर 2020 को एफएओ की 75वीं एनिवर्सरी को मनाने के लिए 75 रुपए का कॉइन यूज किया था भारत सरकार ने, ठीक है। और यूएन फूड एड ऑर्गेनाइजेशंस में एफएओ भी एक है जिसका हेडक्वार्टर रोम इटली में है, ओके। इसकी सिस्टर बॉडीज क्या है? तो एफएओ की सिस्टर बॉडीज है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और International Food for Agriculture Development. General studies paper 3 में issues of buffer stocks and food security and general studies paper 2 में international institutions and their mandate में न्यूज आपको काम आएगी। तो ये था आज का न्यूज एनालिसिस। जितनी ज्यादा होलिस्टिक न्यूज का कवरेज मैं आपको दे सकता हूं उतना होलिस्टिक न्यूज का कवरेज मैंने आपको दिया है दोस्तों। जितने ज्यादा लोगों के साथ हो सके इस वीडियो को शेयर करिएगा। इंस्टाग्राम पे आप फॉलो करके अपने डाउट्स भी पूछ सकते हैं। देखिए शेयर जरूर करिए वीडियोस को। अब 36 मिनट के बाद अगर ये बात मेरी कोई सुन रहा है तो बिना लाइक का बटन दबाए, बिना कमेंट किए और बिना इस वीडियो को किसी Telegram Group में या व्हाट्सएप ग्रुप में या अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल पे अपने किसी दोस्त को शेयर किए बिना मत जाइएगा। इतना ज़रूर करिए। आपकी प्रिपरेशन के लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ तो आप ये भी कर सकते हैं। आपको पता है हर चीज़ ऑलमोस्ट चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, कोई भी चीज़ पेड नहीं है, तो बिना शेयर किए बिना कतई मत जाइएगा। Thank you for watching friends, have a great day. अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहें। Good bye.